नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है आप लोगों के चैनल में ultimate health and home remedies के अंदर। आज दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा हाइपोथैलेमस के बारे में, जो कि ब्रेन का ये हिस्सा होता है। हम लोग देख पा रहे हैं कि ब्रेन के अंदर ये वाला जो हिस्सा है, जो ग्रीन कलर का आप लोगों को दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग हाइपोथैलेमस बोलते हैं। ये जस्ट थैलेमस के नीचे होता है, ये थैलेमस के नीचे होता है और पिट्यूटरी जो ग्रंथि होती है, इसे हम लोग पिट्यूटरी ग्रंथि बोलते हैं, इससे जस्ट ऊपर होता है। तो अगर थैलेमस के नीचे होता है इसीलिए इसको हम लोग हाइपोथैलेमस कहते हैं। और इस थैलेमस के बहुत सारे काम हैं। इस जगह को हम लोग थैलेमस बोलते हैं जो पिट्यूटरी ग्रंथि के ऊपर है। इसके विभिन्न प्रकार के कार्य हो सकते हैं, जैसे शरीर का तापमान नियंत्रित करना। जो शरीर का जो टेम्परेचर है, जो पसीना निकलने से ठंडा होता है और पसीना रहने से गर्म हो जाता है, उसको तापमान को नियंत्रित करने के लिए ये थैलेमस ही हार्मोन जो है वो स्रावित करता है। तो दूसरा है हार्मोन स्रावित करना, भूख को नियंत्रित रखना। आप लोगों को ओबेसिटी होगी, आप लोग पतले होंगे, मोटे होंगे, ये सभी भी उसके लिए भी हार्मोन जो है, कुछ रिस्पॉन्सिबल हार्मोन ये हाइपोथैलेमस निकालता है, जो आप लोगों की भूख को नियंत्रित करता है, भावनाओं को नियंत्रित करता है, इमोशंस, आप लोगों के स्ट्रेस वाले हार्मोन जैसे कोर्टिसोल हार्मोन है, भावनाओं में बहकर जो आप लोग डिसीजन लेते हैं, डिसीजन मेकिंग जो सिस्टम होता है, उस पर भी जो नियंत्रित पाने का काम है वो हाइपोथैलेमस काम का करता है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं हाइपोथैलेमस की कि हाइपोथैलेमस में मुख्य तीन जगह होती हैं जिसको हम लोग न्यूक्ली कहते हैं। ये न्यूक्ली जो है वो कैसे रिस्पॉन्सिबल है वो सभी बातें हम लोग देख लेते हैं। हाइपोथैलेमस में मुख्य तीन जगह होती हैं, तीन अदर रीजन होते हैं और उन्हीं तीन रीजन्स के भी केंद्रक होते हैं, यानी सेंटर होते हैं। ये देखिए, ये हाइपोथैलेमस का डायग्राम दिखाया गया है और इसमें आप लोग देख पा रहे हैं कि इसके न्यूक्लियस हैं। ये न्यूक्लियस, ये वाली न्यूक्लियस, ये वाली न्यूक्लियस, ये सभी न्यूक्लियस हैं, लेकिन इसमें जो अहम है वो तीन है और इन सभी के भी, तीनों के भी सेंटर पॉइंट होते हैं। तो सबसे पहला जो रीजन है वो है एंटीरियर न्यूक्लियस। एंटीरियर न्यूक्लियस ये आप लोगों को दिखाई दे रही होगी, इसको हम लोग बोलते हैं एंटीरियस, एंटीरियर न्यूक्लियस। ये एंटीरियर न्यूक्लियस है आप लोगों की, ये वाली, और ये पूरा का पूरा आप लोग हाइपोथैलेमस बोल सकते हैं। और इसके अंदर आप लोगों के एंटीरियर न्यूक्लियस है। इस एंटीरियर न्यूक्लियस का काम क्या होता है, तो बहुत छोटे-छोटे हिस्सों में आप लोगों का जो दिमाग है वो काम करता है और उसके भी बहुत सारे सेक्शंस जो हैं वो आ, साइंस ने डिवाइड कर रखे हैं। तो उसमें एक एंटीरियर न्यूक्लियस है, एंटीरियर रीजन जिसको हम लोग बोलते हैं, यह हार्मोन के स्रावित को नियंत्रित करता है। इस एंटीरियर न्यूक्लियस की वजह से ही हार्मोन स्रावित होगा नहीं होगा, यह कंट्रोल्ड होता है। साथ ही साथ यह पिट्यूटरी ग्रंथि के साथ मिलकर अन्य हार्मोन का भी स्राव करता है, जैसे कि कोर्टी, कॉर्टिकोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। कॉर्टिकोट्रोपिन जो रिलीजिंग हार्मोन होता है सीआरएच, उसका काम क्या होता है? जो स्ट्रेस लेवल हार्मोन होता है उसका जो नियंत्रण होता है वो काम करता है। यानी कि एंटीरियर न्यूक्लियस जो होता है हाइपोथैलेमस के अंदर, उसमें अदर जो हार्मोन अदर रीजन्स होते हैं, सेंटर रीजन होते हैं, और इसी एंटीरियर न्यूक्लियस के अंदर जो हार्मोन स्रावित होते हैं वो उसमें पहला है सीआरएच हार्मोन, जो स्ट्रेस लेवल को नियंत्रित करता है। दूसरा है thyrotropin releasing hormone. Thyrotropin releasing hormone यानी टीआरएच हार्मोन, ये थायराइड जो हार्मोन होता है यानी पिट्यूटरी ग्रंथि के साथ मिलकर स्रावित होता है, जो टीएसएच लेवल को बैलेंस करता है। तो हाइपोथैलेमस में जो हार्मोन स्रावित होते हैं वो पिट्यूटरी ग्रंथि के साथ भी मिलकर आप लोगों के हार्मोन्स को बैलेंस करते रहते हैं। तो इसमें जो टीआरएच हार्मोन है, टीआरएच थायराइड हार्मोन, ये हार्मोन जो है वो एक्चुअली पिट्यूटरी ग्रंथि के साथ मिलकर टीएसएच को बैलेंस करने का काम करता है। तो आप लोगों ने देखा कि कॉर्टो कॉर्टिको कॉर्ट्रोपिन जो रिलीजिंग हार्मोन है वो स्ट्रेस लेवल को डिनोट करता है, ये थायराइड हार्मोन को डिनोट करता है। तो अगर थायराइड फंक्शंस बिगड़ता है तो कहीं ना कहीं आप लोगों की ओबेसिटी भी बिगड़ती है। आप लोगों को पता है कि मेटाबॉलिक जो रेट होती है वो टीएसएच से बिगड़ जाती है। तीसरा जो हार्मोन है वो है जीएनआरएच हार्मोन। फोर्थ नंबर पे जो आता है वो है ऑक्सीटोसिन हार्मोन, जो आप लोगों के इमोशंस को नियंत्रित करने का काम करता है। ये जो हार्मोन है ये बहुत ज़रूरी हार्मोन जो है वो रिलीज करता है हाइपोथैलेमस का ये एंटीरियर न्यूक्लियस, जिसे हम लोग बोलते हैं वैसोप्रेसिन हार्मोन। ये वैसोप्रेसिन हार्मोन जो है water level in the body, कहने का मतलब है कि जो हमारी किडनी होती है वो कितना वाटर जो है एब्जॉर्ब कर रही है वो इस हार्मोन पर डिपेंड कर रही है। अगर ये हार्मोन में कमी आती है तो वो जितना भी हार्म जितना भी वाटर जो है एब्जॉर्ब करती है किडनी वो रिलीज कर देगा, और आप लोगों को जो डायबिटीज़ के अंदर बार बार पेशाब लगने की जो समस्या होती है वो वैसोप्रेसिन हार्मोन की वजह से ही आप लोगों को होती है। इसके बाद में है सोमाटोस टोस्टापिन हार्मोन। प्यूटेरिन ग्रंथि से हार्मोन का स्राव बढ़ बढ़ करना बढ़ा कर करना, जैसे कि ग्रोथ हार्मोन का बदलना, ये हार्मोन जो है पिट्यूटरीन हार्मोन के साथ जो है वो मिलता है। तो आप लोगों ने देखा कि जो हाइपोथैलेमस है वो एक रीजन है, और उसके अंदर जो पहला रीजन है जिसको हम लोग न्यूक्लियस बोलते हैं वो है एंटीरियर न्यूक्लियस, और इस एंटीरियर न्यूक्लियस की वजह से आप लोगों में कितने बदलाव जो है शरीर में देखने को मिलते हैं। तो शरीर जो है वो बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइडेड है, बहुत छोटे-छोटे चीज़ों में डिवाइडेड है। तो दोस्तों इन सभी को समझना आप लोगों के लिए ज़रूरी है, क्योंकि ये हेल्थ आप लोगों के लिए है। दूसरा जो रीज़न है हाइपोथैलेमस का वो है मिडल रीजन। आप लोग देख पा रहे हैं मिडल रीजन। ये जो मिडल रीजन है जिसमें दो अदर रीजन आते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं वेंट्रोमेडियल न्यूक्लियस और आर्क्यूटल न्यूक्लियस। ये देखिए, ये है वेंट्रोमेडियल न्यूक्लियस जिसको हम लोग बोलते हैं आ, ये वाला वेंट्रोमेट्रियल न्यूक्लियस और ये है आर्क्यूएट न्यूक्लियस, ठीक है। तो ये आप लोगों का यहाँ पर स्थित है और ये आप यहाँ पर स्थित है, ये वाला पार्ट। ये वाला पार्ट जो है भूख लगने को नियंत्रित करता है। वेंट्रो मेडियल जो न्यूक्लियस होता है ये आप लोगों की भूख को नियंत्रित करता है कि आप लोगों को भूख लगनी है या नहीं लगनी है। आप लोगों को ज़्यादा भूख लगती है खाना खाने के बाद में भी अगर आप लोग फुलनेस महसूस नहीं करते हैं तो ये वेंट्रोमेडियल जो न्यूक्लियस है उसमें अनियमितता आप लोगों को देखी जाती है, ताकि आप लोगों को ओबेसिटी हो जाती है। तीसरा जो रीज़न है हाइपोथैलेमस के अंदर वो है पोस्टीरियर रीजन, जो आप लोगों के यहाँ पर दिखाई दे रहा है पोस्टीरियर रीजन। ये पोस्टीरियर रीजन जो है आप लोगों का ये वाला भाग, टू मेजर न्यूक्लियस, इसके अंदर भी अदर न्यूक्लियस होते हैं, जैसे कि ये आप लोगों के सामने है। तो हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस, दूसरा जो है हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियस, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट रखता है मामिलियरी न्यूक्लियस की तुलना में। ये भी आप लोगों के जो शरीर का जो तापमान होता है उसको नियंत्रित करने का काम करता है। तो पोस्टीरियर रीजन का काम होता है तापमान को नियंत्रित करना, मिडल रीजन का काम होता है आप लोगों की भूख को नियंत्रित करना, और इस हाइपोथैलेमस का काम होता है हार्मोन को स्रावित करना। तो ये रीज़न है जो ज़रूरी है आप लोगों के लिए। और मैं ये समझता हूँ कि हाइपोथैलेमस जो है आप लोग जो हैं उसको अनियंत्रित नहीं करेंगे, और अगर ये अनियंत्रित होता है तो क्या होता है। हाइपोथैलेमस के काम नहीं करने के पीछे बहुत से कारण होते हैं, जैसे कि हाइपोथैलेमस सही काम नहीं कर रहा, उसके पीछे हो सकता है कि सिर में आप लोगों के चोट लगी हो, आ, आप लोगों के सिर में चोट लगी हो, अनुवंशिकता आप के कारण आप लोगों का जो हाइपोथैलेमस है वो सही काम नहीं कर रहा हो, यानी कि जेनेटिक रीजंस, बचपन से ही बच्चे में हाइपोथैलेमस में कोई ना कोई कमी रही हो। चौथा है हाइपोथैलेमस के चारों ओर ट्यूमर दिखाई देना, खाने में अनियंत्रण की वजह से भी ऐसा हो सकता है कि हाइपोथैलेमस में अनियमितता हो। ऑटो इम्यून डिजीज जो है वो भी आप, आप लोगों के हाइपोथैलेमस को बिगाड़ सकती हैं। तो हाइपोथैलेमस जो है कितना इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए आप लोग समझ गए होंगे। यदि हाइपोथैलेमस सही तरीके से काम नहीं करे तो क्या हो सकता है, ये देखिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों को इसको देखना। यदि हाइपोथैलेमस वैसोप्रेसिन हार्मोन में अनियमितता लाता है तो किडनी बहुत से पानी को शरीर से बाहर कर देगी, जो कि डायबिटीज में होता है। हाइपोथैलेमस के सही काम नहीं करने की वजह से शरीर का तापमान बिगड़ सकता है और उसको ओबेसिटी हो सकती है, आपको बार बार भूख लग सकती है। हाइपोथैलेमस की वजह से पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन प्रभावित हो सकते हैं, यानी कि आप लोगों को थायराइड हो सकती है। तो हो सकता है कि हाइपोथैलेमस खराब हो और वो सही काम नहीं कर रहा हो, तो प्लीज़ ध्यान दीजिए अपने ऊपर।
अब बात करते हैं कि जो आप लोगों को करना है वो है हाइपोथैलेमिक कंडीशन के क्या लक्षण देखने को मिलते हैं कि आप लोगों का हाइपोथैलेमस जो है वो सही काम नहीं कर रहा हो। उसके लिए आप लोगों को जो ब्लड प्रेशर है उसमें आप लोगों को अनियमितता देखी जाती है, यानी रक्तचाप में अनियमितता, शरीर के तापमान में अनियमितता, बढ़ रहा है घट रहा है, वजन का कम होना या अधिक होना भी हो सकता है, भूख नहीं लगना या अधिक लगना भी हो सकता है, नींद नहीं आना, अधिक यूरिन निकलना और डिहाइड्रेशन। ये सात पॉइंट ऐसे हैं जो हाइपोथैलेमिक कंडीशंस को बताते हैं, उसके लक्षण को दिखाते हैं। तो आप चलिए जानते हैं कि किस प्रकार आप लोग जो हैं हाइपोथैलेमस को ठीक करने की कोशिश कर सकें। आ, इसके लिए कुछ नेचुरल ट्रीटमेंट्स हैं, आप लोग कह सकते हैं कुछ टिप्स हैं जो हाइपोथैलेमस के लिए आ, मैंने बनाई हैं। वो है स्वस्थ खान पान। अगर आप लोग आ, देखें तो एक रिसर्च हुई है चूहों पर, उन्होंने पाया कि अधिक फैट अगर आप लोग इस्तेमाल में लेते हैं तो हाइपोथैलेमस में सूजन आने लगती है, और अधिक शुगर का इस्तेमाल करते हैं तो हाइपोथैलेमस में सूजन आने लगती है। तो शुगर जितनी कम हो सके उतना इस्तेमाल में लें, कम हो सके, और आर्टिफिशियल शुगर तो बिल्कुल भी नहीं, आर्टिफिशियल स्वीटनेस तो बिल्कुल भी नहीं। आ, नींद है, यदि नींद में अनियमितता आती है तो हाइपोथैलेमस के कार्य करने जो है बिगड़ने लगते हैं। एक्सरसाइज है, स्वस्थ खान पान और नींद लेने से ही हाइपोथैलेमस में सुधार देखा जाता है, लेकिन हाइपोथैलेमस एक सही तरीके से काम तब करेगा जब आप लोग एक्सरसाइज करेंगे। तो 30 मिनट, कम से कम 30 मिनट आप अपने लिए रोज़ निकालिए और एक्सरसाइज कीजिए, माइंड को फ्रेश रखिए ताकि आप लोगों का हाइपोथैलेमस सही तरीके से हार्मोन जो है वो स्रावित कर सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ। धन्यवाद।